दोस्तों फाइनली एक लंबे वक्त के बाद एक पिच्चर जो है सिनेमा घरों में एंटर कर चुकी है जिसका नाम है बेल बॉटम तो आईए जानते हैं कि क्या है हमारे खिलाडी कुमार यानि कि अक्षे कुमार के फिल्म बेल बॉटम का पूरा रिवियू कितने स्टार मिलन समय बाद जो है किसे फिल्म में सिनेमा घरों में थेटर में दस्तकती है इस फिल्म का नाम है बेल बॉटम तो वहीं पे अगर हम बात करें बेल बॉटम के बारे में तो एक अच्छी खासी स्टार कास्ट जो है अक्षी कुमार अपने फिल्म में लेकर चल रहे हैं जैसे कि ह हम सभी जानते हैं कि इस फिल्म में अक्षी कुमार है इसके अलबा हुमा खुरेशी है लारा दता है वानी कपूर है इतने साड़ी हसीनाओं के साथ जो है अक्षी कुमार लेकर आये हैं अपने मोस्ट अवेटेड फिल्म बेल बॉटम जो चलिए हम बात करते हैं कि बेल बॉटम फिल्म कैसी है क्या इस फिल्म में बड़ी बड़ी जो पूरानी फिल्में है उनको मात दी है या फिर नहीं दोस्तों एक जामाना हुआ करता था जहां पे प्लेन हाइजैक किसे काफी फेमस इस फिल्म आप इस बनी है जैसे कि जमीर ंजजा और और कई ईस फिल्म हैं जो है पहमने देखा है कि आतक वाधी यहां हमारे प्लेंक को लेकिन इस फिल्म में जो हमाना बदलता हुआ धाह यह है 1984 की जब हमारा plane hijack हुआ था टेर्रीरिस्ट त्वारा इसे मिशन में पहले तो government ready हो गए थी कि वो सारी शर्ते माल लेंगी टेरिरिस्ट की लेकिन फिर बाद में अक्षी कुमार ने हमारी president यानि की लारदत्ता यानि की इंद्रा गालनी को convince किया था कि नहीं हम अपने उनकी कोई भी शर्त नहीं मानेंगे और हम अपने तरीके से हमारे लोगों की जान बचाएंगे इस mission का code word था bell bottom, bell bottom के जरिये जो है बहुत सारे लोगों की जान बचाई गई थी उस hijack trap में वेल यहाँ पे नबस दोस्तों एक गलती करवेट हैं makers की अक्षी कुमार की love story को जान बूच कर जो है बहुत जादा घसीट रहे हैं जिसका कोई यूज नहीं था अगर वही love story जो है शॉट में निप्टा देते और फिल्म को थोड़ा सा और वास्ट रखते तो मजा आ जाता अधर्वाइस फिल्म इस ओके अक्षी कुमार के dialogues के अगर हम बात करें तो अक्षी कुमार ने एक से बढ़कर एक धमा केदार dialogues जो है इस फिल्म में दिये है तो वही पर कुछ dialogues ऐसे भी है जिसे सुनकर आप के ड्रोंगते खड़े हो जाएंगे ओवराल पिचर बहुत अच्छी है और अक्षी कुमार के वाइफ ट्विंकल खन्ना का भी इस फिल्म में जो है रियाक्शन आया है कि ट्विंकल खन्ना ने कहा है कि अक्षी कुमार की ये फिल्म देखनी चाहिए इससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं ये पिचर काफी अच पनी नहीं को समय कोई पूर्षाइव कैसा बात लिम अपना अपना स्पेस दिया गया है, किसी रहते हैं उन्हों को अपने की स्पेस में अच्छा काम कर रहा है अक्षी कुमार की इसे के साथ साथ पिच्चर ओर आल बहुत अच्छी है, मैं इस पिच्चर को 5 out of 3 and a half star देना चाहूंगी, मैं डेर्ड स्टार इसले काटना चाहूंगी, क्योंकि फिल्म में जो है अक्षी कुमार की जो लव लाइस दिखानी नहीं चाहिए तुसे भी जान बढ़ते भढ़ते डायलोग्स ते देना चाहूंगी, आप किने स्टार देना चाहेंगे, कमेंट सेक्षन में, कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजए तक जितनी भी लेटेस्ट या फिर चटपटीं कॉसिप से मैं, यानि कि काजल आप तक सबसे पहले पहुचाते रहूंगे और अगर आप ये वीडियो पेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करें, थैंक्यों सो मच पर वाचिग माई वीडियो